रविवार को जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा जिले के हंदवाड़ा से बड़ी खबर सामने आई। यहाँ हुई मुठभेड़ के दौरान लापता हुए दो अधिकारियों समेत तीन जवान शहीद हो गए। एक पुलिस अधिकारी ने बताया कि इलाके में आतंकवादियों की मौजूदगी की सूचना मिलने के बाद सुरक्षा बलों ने उत्तरी कश्मीर के कुपवाड़ा जिले के हंदवाड़ा के चांजमुल्ला इलाके में शुक्रवार को तलाशी अभियान चलाया था, जिसके बाद ये सभी पांच जवान लापता बताए जा रहे थे। ये गोलीबारी तीन पैंतालीस पर हुई, जिसमें दो आतंकवादी भी मारे गए। आधिकारिक सूत्रों की माने तो colonel Ashutosh Sharma, major Anup Sood, इक्कीस राष्ट्रीय राइफल के दो सिपाही, एक सब इंस्पेक्टर के अलावा जम्मू कश्मीर के मोहम्मद सगीर काजी शहीद हो गए। पुलिस का एक स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप उस घर के पास ही गौशाला के करीब था, जहां पास के जंगलों से भागकर आतंकवादियों ने शरण ली थी। खराब मौसम की वजह से गतिरोध जारी था और ड्यूटी पर लगे जवानों के साथियों से संपर्क हो गया था। क्षेत्र में भारी बारिश हो रही थी और इसी मुठभेड़ के बीच पांच जवान शहीद हो गए। दो आतंकवादियों के शव भी बरामद किए गए हैं। इसके साथ ही सेना सर्च ऑपरेशन चला रही है। जानकारी के अनुसार पूरे इलाके को सील कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते कुछ दिनों से आतंकी गतिविधियों में तेजी देखने को मिल रही है। पाकिस्तान लगातार सीज फायर का उल्लंघन कर रहा है। शनिवार को जम्मू कश्मीर के उरी सेक्टर में पाकिस्तान की तरफ से की गई गोलीबारी में भारतीय सेना के दो जवान शहीद हो गए, जबकि तीन सैनिक और चार आम नागरिक गंभीर रूप से घायल हो गए। सभी घायलों को निकट के मिलिट्री हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। ऐसा बताया जा रहा है कि लगातार पाकिस्तान सीज फायर का उल्लंघन कर रहा है और उरी सेक्टर में सैनिकों को निशाना बना रहा है। जानकारी के मुताबिक पाकिस्तान लगातार भारतीय बॉर्डर पर फायरिंग कर रहा है। शुक्रवार देर शाम से पाकिस्तान की ओर से रुक रुक कर कई बार फायरिंग की गई। भारतीय सैनिक भी पाकिस्तान की हर गोली का जवाब दे रहे हैं। पाकिस्तान की ओर से चली गोली भारत के दो सैनिकों को लग गई। बताया जाता है कि हवलदार गोकर्ण सिंह और नायक शंकर एसपी को तुरंत निकट के मिलिट्री अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां दोनों सैनिकों ने दम तोड़ दिया। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.